Hello and welcome to the studio traders. Balkrishna industries को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। डे टाइम फ्रेम पर इसके अंदर एक कैंडल है, ट्वेंटी सेवन्थ की कैंडल है, ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई की कैंडल्स। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई की कैंडल का जस्ट जब आप लो मार्क करोगे वहाँ पर प्राइस को आज के दिन हमने देखा, ट्रैक किया इसको हम कल और परसों दोनों दिन से लगातार हम देख रहे थे। एंड बालकृष्णा इंडस्ट्रीज़ के अंदर आज हमें अच्छा मौका मिला ट्रेड एग्जीक्यूट करने करने का। अब यहाँ पर क्या है कि प्राइस ने अपना एक स्विंग लगाया है। अब इस स्विंग से प्राइस देखिए एक जोन जो बनता है, लाइक ये हमारा एक जोन पूरा है, एक सपोर्ट एरिया। अब यहाँ से प्राइस हमारा अप डाउन अप डाउन कर रहा है। जैसे कि एरोज अगर हम मार्क करते हैं तो देखिए एरो मार्क करने के बाद में एक हाई लो अगेन एक हाई, वापस से प्राइस यहाँ पर आया और यहाँ से फिर नीचे गिरा और अगेन आज हमको प्राइस उसी लेवल पर मिला है जिस लेवल से आज हमने इसको ट्रेड किया और जहाँ से ये बार बार रिजेक्ट हो रहा था। इस रेंज को डिलीट करते हैं और चलते हैं सीधे हम लोग फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर इसके अंदर देखिएगा कि जो कंफर्मेशंस लेने के हमारे एरियाज थे, हालांकि प्राइस का जो एक्चुअल टारगेट था प्राइस वहाँ तक हम नहीं पहुँच पाए थे उसको लेकर के। यहाँ पर ट्रेड बुक ओपन करते हैं, सो ऑलरेडी ओपन है। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग पोजीशन बुक पोजीशन बुक देखेंगे। ओवरऑल जो आज का हमारा प्रॉफिट है thirteen thousand eight hundred and seventy one rupees point two five का हमारा प्रॉफिट था आज का ओवरऑल जो हमारा प्रॉफिट है। एंड ऑर्डर बुक में जब आप देखोगे तो सिक्स सेवेंटी फाइव क्वान्टिटीज़ के थ्रू हमने आज का ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था। एंड ये सारी की सारी अपनी क्वांटिटीज़ हैं और ये अपनी ऑर्डर बुक है जहाँ पर two two zero nine point four five पर हमने इसके अंदर अपनी एंट्री ली थी, टू टू जीरो फाइव पर हमारा स्टॉप लॉस लगा था। पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट। टारगेट्स हमने जो इसके अंदर बुक किए, हालांकि ये हमारे रिवाइज टारगेट थे, टारगेट्स हमारे और भी अपसाइड की तरफ, अपसाइड की तरफ के थे, बट राउंड फिगर में हमने टू टू थ्री जीरो पर अपने सारे प्रॉफिट्स जितने भी थे हमारे सभी को बुक कर लिया था। हालांकि बुक कर लिया तो अच्छा ही हुआ बिकॉज वहाँ से प्राइस फिर हमारा सीधे नीचे की तरफ ही गिर गया था। तो एक ठीक ठाक प्रॉफिट, एक डिसेंट सा प्रॉफिट आज के ट्रेडिंग सेशन में हमको बालकृष्णा इंडस्ट्रीज ने दिया। अब आज के वीडियो का सबसे जो मेन टॉपिक है हमारा Stock Selection का एक Scanner हम आपको देंगे, किस तरह से उन, उस स्टॉक का यूज़ करना है ये भी हम आपको बताएंगे। उसके बाद में इस स्टॉक को ट्रेड करने के पीछे का रीज़न, इसकी डे टाइम फ्रेम की छोटी सी एक एनालिसिस हम आपके साथ करेंगे, सो उसको भी ध्यान से सुनिएगा। थैंक्स। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में उसको शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। और TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लीजिए, काफ़ी सारी हेल्प लाइव मार्केट में आपको मिलती रहेगी। बालकृष्णा इंडस्ट्रीज़ का ये डे टाइम फ्रेम का लेवल है, डे टाइम फ्रेम का चार्ट है। यहाँ पर सिंपल सी चीज़ ये देखिए, जितनी भी मार्किंग्स हैं इन सबको हम डिलीट कर देते हैं। ऑर्डर बुक आपने देख ही ली थी एंड वहाँ पर जो भी एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट के एरियाज थे सारे आपने देख लिए थे। यहाँ पर अभी जो चीज़ हम फोकस करने की कोशिश करेंगे, डे टाइम फ्रेम के लेवल को किस तरह से हमने आज के दिन देखा इसको देखेंगे। जैसे कि एक ओवरऑल हम हायर हाई हायर लोज, बार बार हम आपसे बोलते हैं हायर हाई हायर लोज, इसको मार्क करने की ज़बरदस्त प्रैक्टिस कीजिए बिकॉज इसी में बहुत कुछ रखा हुआ है। आपको कई सारे लेवल्स या फिर कंफर्मेशंस के जो एरियाज होते हैं यहीं से मिल जाते हैं। लाइक कि ये हमारा अगर यहाँ से भी हम लेकर के चलते हैं तो एक ये मेरा लो पॉइंट है, हाई, अगेन ये एक लो पॉइंट, एक हाई पॉइंट और फिर से प्राइस हमारा नीचे की तरफ। यहाँ पर देखिए मार्केट ने क्या किया है कि एक हाई एक लो, एक हाई एक लो, इस तरह से एक अपनी रेंज डिफाइन की। प्राइस इस लेवल से आता है, फिर से अपसाइड की तरफ चला जाता है। अगेन देखिए हुआ क्या है कि जिस रेंज से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया था, पहली चीज़ तो यहाँ से अपसाइड से नीचे की तरफ ये गिरा और यहाँ पर इसने एक सपोर्ट लिया एंड सपोर्ट के बाद में प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया। और फिर से आप जब देखोगे फिफ्थ ऑफ अगस्त की कैंडल ने लो की तरफ हमारे स्विंग लो को ब्रेक कर दिया। इंपॉर्टेंट कैंडल कौन सी थी हमारी, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई, बिकॉज इसने ही लो लगाया था और यहाँ पर प्राइस ने इस वाली कैंडल का लो ब्रेकआउट करते पर बहुत अच्छी वॉल्यूम का ब्रेकआउट किया था। Again I am saying volume is most important. जब हम Price Action को रीड करने जाते हैं तो ये एक सिंगल टूल है जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत एक Price Action TRADER को पड़ती है। कोशिश कीजिए इसको जितना हो सके पढ़िए, प्रैक्टिस करिए, इसकी समझने की कोशिश कीजिए। जितने भी यूजलेस इंडिकेटर्स हैं सबका आप इस्तेमाल करो और उसके बाद में वॉल्यूम्स पर आओ, आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर बहुत परफेक्ट रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पर देखिए एक लेवल का ब्रेकआउट कर दिया। अब वॉल्यूम्स में क्या होता है कि किसी भी एक लेवल के वॉल्यूम्स को चलिए हाइड कर देते हैं। एक आपका कोई भी लेवल है, इस लेवल का ब्रेकआउट लाइक यहाँ पर अगर प्राइस करता है, प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है और यहाँ से नीचे की तरफ गिर रहा है। अब ये मेरा क्या है, सपोर्ट एरिया है। प्राइस अगेन अप साइड की तरफ फिर से डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। अब यहाँ पर वॉल्यूम्स क्या करें, छोटी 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 वॉल्यूम्स आ रही हैं, छोटी छोटी वॉल्यूम्स आ रही हैं। बट यहाँ पर जैसे ही प्राइस ने ब्रेकआउट दिखाया एक हैवी वॉल्यूम आ गई। वॉल्यूम ने यहाँ पर क्या शो किया है कि जिस लेवल का ब्रेकआउट प्राइस ने किया है, एक्चुअली ये कोई छोटा मोटा लेवल नहीं है, बिकॉज अगर ऐसे ही कोई हल्का सा लेवल होता तो कम वॉल्यूम में ही प्राइस यहाँ पर ब्रेकआउट कर देता ना, इतनी ज़्यादा वॉल्यूम की ज़रूरत क्यों पड़ती? बिकॉज यहाँ पर हैवी वॉल्यूम के साथ प्राइसिंग लेवल्स के ब्रेकआउट किए हैं, कंफर्म होता है कि ये लेवल कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं हमारी इस ट्रेड में, हम उसका यूज़ कर सक यूज़ कर सकते हैं। अब बालकृष्ण इंडस्ट्रीज़ में देखिए लेवल का ब्रेकआउट किया, आज भी हमें जो प्राइस मिला, जब लोअर टाइम फ्रेम पर आप जाओगे तो देखिए क्या किया है मार्केट ने। कल का जो ट्रेडिंग सेशन रहा है प्राइस ने अप साइड की तरफ आकर के क्लोजिंग कर दी थी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, बट उससे पहले प्राइस हमारा हमारे इस वाले लेवल के नीचे, ये देख रहे हैं, इस लेवल के अंदर जाकर के क्लोजिंग नहीं कर पा रहा था, बट कल यहाँ पर प्राइस ने क्लोजिंग कर दी। क्लोजिंग कर देने के बाद से जब आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आओगे तो देखिए आज प्राइस ने जो सपोर्ट लिया है, हालांकि प्राइस अप से जब डाउन साइड की तरफ गिरा तो ये two two zero nine point zero five से नीचे नहीं आ पाया, ये ऊपर ही रहा है। और हमने जो अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था ये हमारे इस लेवल के ऊपर में ही अपने कुछ कंफर्मेशन के साथ अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया था और यहीं पर स्विंग को देखते हुए हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया। प्रॉफिट्स हमें इसके अंदर बुक करने थे एग्जैक्ट टू टू थ्री सेवन पर हमें लग रहा था कि प्राइस अगर इस वाले लेवल को ब्रेकआउट कर देगा ना तो यहाँ पर हम अपने प्रॉफिट्स को बुक कर लेंगे। और वो लेवल कौन से थे, डे टाइम फ्रेम पर जब हम जाएंगे लोअर टाइम फ्रेम पर भी आपको सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त टेन थर्टी फाइव की एक कैंडल दिखाई पड़ेगी, ये वाली, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट कैंडल हमारी बन जाती है डे ट्रेड कर जब हम इसके अंदर एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो, क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस लेवल है। प्राइस ने एक्चुअली किया क्या कि टेन थर्टी फाइव सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त कैंडल के पास में जैसे ही प्राइस आया इसके अंदर रिजेक्शन देखने को मिल गए।
तो जैसे यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, हमने क्या किया कि ये वाली जो मेरी कैंडल थी 125 की कैंडल, इसका प्राइस आपका क्या है 2230, और हमारी जो एग्जिट का प्राइस था, हमें एग्जैक्ट जो यहाँ पर एग्जिट मिली है मार्केट से 2230 पर हम यहाँ से एग्जिट हो गए थे। तो सारी क्वांटिटीज हमारी यहाँ से निकल चुकी थी। इसे कैंडल के थ्रू ही यहाँ पर हम जितनी क्वांटिटीज थी सारी की सारी हमने निकाल दी थी अपनी। तो ये ओवरऑल अपना प्रॉफिट तो और अच्छा ही हुआ बिकॉज यहाँ से दो कैंडल्स में ही प्राइस कितना, दो तीन चार कैंडल्स में ही प्राइस सीधे मेरा नीचे की तरफ गिर गया। आई होप कि समझ में आया होगा जो भी पॉइंट्स अभी हमने बताए हैं। इसको आगे किसी भी ट्रेड में जब आप एग्जीक्यूट करो, किसी भी ट्रेड को एग्जीक्यूट करो, तो इन सारे पॉइंट्स को याद रखो, इन एलिमेंट्स को एक एक करके यूज़ करो, देखिएगा आपके जो ट्रेड्स होंगे ना ये और बेटर और बेहतर होते चले जाएंगे। कल हमने दो स्टॉक्स टेलीग्राम पर शेयर किए थे। सबसे पहले जो हमारा स्टॉक था वो ब्रिटानिया था। ब्रिटानिया के अंदर कोई मोमेंटम नहीं हुआ बिकॉज जो हमें बाई करने के जो लेवल्स हमारे इसके अंदर दिख रहे थे हमको, ये 3725 के ऊपर में बाई करना, तो इसके नीचे हमें सेल करना था, कोई मौका नहीं मिला सेल करने का, तो ये ट्रेड हमारा एग्जीक्यूट हुआ ही नहीं। दूसरा स्टॉक जो हमने दिया था लर्सन एंड टर्बो का दिया था, एलटी के अंदर इस वाले लेवल से बाई था 869.85 और 869 का जो लेवल था, इसके ऊपर से हमें बाई करना था। तो देखिए प्राइस ने कितना करीब 1.5% का मोमेंटम हमको एलटी ने इसके ऊपर से दिखाया। काफ़ी सारे लोगों ने इसके अंदर प्रॉफिट्स वगैरह बुक किए एंड जो हमने ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था वो बालकृष्णा के अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, बिकॉज बालकृष्णा के अंदर से हमें कंफर्मेशंस पहले मिल गए थे और एलटी की जो कंफर्मेशंस थी वो बाद में मिली थी, और तब तक हमारा जो बालकृष्णा का ट्रेड था वो हमारा एग्जीक्यूट भी हो चुका था। <laughs> तो वहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने की बारी थी और यहाँ पर प्रॉफिट बुक करने की बारी, तो बालकृष्णा को हमने ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी और इसको ही ट्रेड किया। और अब बारी आती है Stock Selection की कि Stock Selection किस तरह से करनी है आप लोगों को और किस स्कैनर के ऊपर हम डिस्कशन करने वाले थे। देखिए सारे charts को हम हटा देते हैं। यहाँ पर देखिए जो स्कैनर हमने बनाया ये पूरा का पूरा आपको वॉल्यूम और प्राइस को लेकर के है। वॉल्यूम की जो भी कैलकुलेशन हमने स्कैनर में की वो आप देखोगे अभी, और प्राइस की जो कैलकुलेशन की वो भी आप देखोगे। यहाँ पर बेसिकली हम क्या देख पा रहे हैं कि एक रेजिस्टेंस हमने फाइंड करने की कोशिश की है लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। लोअर टाइम फ्रेम पर हमें एक रेजिस्टेंस देखना है या फिर एक सपोर्ट एरिया देखना है। आपको करना क्या है कि इन सपोर्ट्स के नीचे से अपने जितने भी ट्रेड वगैरह हैं या तो सपोर्ट के नीचे या फिर रेजिस्टेंस के ऊपर अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। हम इन बिटवीन ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, यहाँ से बाई नहीं करेंगे और ऊपर से सेल नहीं करेंगे। प्राइस अगर नीचे की तरफ है तो सिर्फ और सिर्फ हम उसके अंदर सेलिंग देखेंगे, अप साइड की तरफ है तो सिर्फ और सिर्फ हम इसके अंदर बाइंग देखेंगे, व्यू क्लियर रहेगा। प्राइस अगर हमारा रेजिस्टेंस पर है तो सिर्फ हम बाइंग देखेंगे, ब्रेक आउट। और डाउन साइड की तरफ यानी कि प्राइस जब हमारा सपोर्ट पर है तो यहाँ से भी हम ब्रेक आउट यानी कि शॉर्ट सेलिंग, ऊपर से हमें बाई करना है और डाउन साइड से हमें सिर्फ और सिर्फ सेलिंग करनी, इतनी सी चीज़ याद रखिएगा। वॉल्यूम के साथ जब उसके अंदर ब्रेकआउट हो जाएगा तब आपको उस स्कैनर को सर्च करना है। तो अभी हमने जो बताया कि प्राइस में एक तरह से आपको सपोर्ट और एक रेजिस्टेंस हम देने की कोशिश कर रहे हैं उस स्कैनर के थ्रू। तो यहाँ पर हमने भी आपको बता दिया कि स्टॉक को ट्रेड कैसे करना है, समझ में आया। एक सिंपल सा आपको रेजिस्टेंस और सपोर्ट मिलेगा, उसके ऊपर आप बाई करोगे और इसके नीचे आपको सेलिंग करनी है। अभी चलते सीधे, बिल्कुल सिंपल है, कोई कॉम्प्लिकेशंस इसके अंदर नहीं होने चाहिए। ये देखिए यहाँ पर आपको मिल जाएगा, इसका लिंक हम डाल देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और TELEGRAM CHANNEL पर भी शेयर कर देंगे तो वहाँ से भी आपको मिल जाएगा। S S volume scanner 980.987, इसको जब आप सर्च करोगे देखोगे तो मॉर्निंग में 9:20 पर ये Scanner आपको सर्च करना है, 9:25 या फिर 9:30 पर ये Scanner सर्च कर लीजिएगा आप। जब आप इसको रन करोगे तो इसमें कई सारे स्टॉक्स आएंगे। जैसे कि देखिए मॉर्निंग में ये हमारे पास स्टॉक्स आते, स्टॉक आए थे अट्ठारह आठ दो हज़ार बाईस, एटीन्थ आज की ये डेट है, और 9:20 को स्टॉक्स आते हैं। काफ़ी सारे स्टॉक्स देखिए इसके अंदर निकल करके आते हैं। आपको करना क्या है ना कि जैसे अभी तो मॉर्निंग, क्योंकि ये Scanner जो हमें यूज़ करना है वो 9:20 पर यूज़ करना है, और अभी टाइम ज़्यादा हो रहा है। करना क्या होगा कि रनिंग मार्केट में चार्टिंग के अंदर एक फैसिलिटी है कि रनिंग जो डाटा इसने करंट का डाटा अवेलेबल करवाया है, यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स फिल्टर करने के ऑप्शंस मिल जाएंगे। सबसे लास्ट में देखिए इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार, रिफ्रेश करिए। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के कुछ आपके वो, अ, स्कैन करने के लिए इसने ऑप्शन दिखा दिए, और वॉल्यूम्स पर जैसे आप क्लिक करोगे तो जो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जिस स्टॉक के अंदर ट्रेड हुई है ना, यहाँ पर आपको वो मिल जाएंगे। जैसे I R C T C है, अब I R C T C को यहाँ से आप कॉपी करो और यहाँ पर देखो आप कंट्रोल we, I R C T C के अंदर आपको काफ़ी अच्छी वॉल्यूम्स देखने को मिलेंगे। ये देख रहे हैं, ये Scanner के अंदर आया स्टॉक है, बहुत हेल्प करने वाला है ये स्टॉक आपको ट्रेड करने के लिए। 1%, 1.5%, 2%, 1% का Move तो आपको मिल ही जाएगा। ज़्यादातर स्टॉक्स के अंदर आपको 1% का Move इसके अंदर मिल ही जाएगा। काफ़ी मेहनत लगी हमको इस, ये Scanner बनाने में और इसके ऊपर जो प्रैक्टिस की है उसके ऊपर खूब जितना हो सके उतनी प्रैक्टिस के ऊपर दबा के प्रैक्टिस कीजिए खूब सारी, क्योंकि बहुत हेल्प आपको इससे मिलेगी। वापस चलते हैं Scanner के ऊपर। अब सिंपल करना क्या है कि आपको मॉर्निंग में यहाँ से निकालना है कि 9:20 पर जो भी स्टॉक्स निकल के आएंगे उन्हें ही दिखाना है, उन्हें ही आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है उसी के ऊपर। बाकी दिन में आपको अगर लगता है सफिशिएंट लगता है कि स्टॉक्स आपके पास काफ़ी हो चुके हैं, ज़रूरत अगर नहीं है स्टॉक्स की तो सर्च मत करो, बट 9:20 पर जितने स्टॉक्स निकल रहे हैं ना, स्टॉक्स को ट्रेड कैसे करना है ये आपको चैनल पर जाओगे आप तो ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए कितने ही सारे वीडियोस हमने अपलोड कर रखे हैं, या डेली बेसिस पर भी जो वीडियोस हम अपलोड करते हैं, लाइव आकर के भी जो हम आपको समझाते हैं, बहुत सारे तरीके आपको मिलेंगे ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कैसे करना है। अभी जो पॉइंट्स हम आपको बता रहे हैं स्टॉक्स को पकड़ना कैसे है, तो यहाँ से आपको वो स्टॉक, अब जैसे अमरा राजा बैटरी है, इसको यहाँ पर ऑलरेडी ओपन है, ओके। अमरा राजा बैटरी में ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, अब आप इसको मार्क कर लो। ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले आपके पास जो आपके लेवल्स हैं ना, ये होने चाहिए, ये लेवल्स आपके पास पहले से ही होने चाहिए। ये देख रहे हैं, क्योंकि जो ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जगह होगी वो यही होगी। अब आज का ट्रेडिंग सेशन जब आप देखोगे तो एटीन्थ, यहाँ पर देखिए प्राइस ने क्या किया है, एक मोमेंटम अपसाइड की तरफ, क्योंकि इस एक एरिया पर प्राइस जब था तो Scanner में ये स्टॉक ऑलरेडी आपको शो कर दिया था। अब प्राइस के अंदर हम वेट करेंगे कि अगेन ये प्राइस हमारा सपोर्ट लेवल पर आ जाए, या जो भी आपके प्री डिफाइंड लेवल है वहाँ पर ये स्टॉक आ जाए, तब आप इसको उठाओगे ट्रेड करने के लिए। तो इस लेवल से ही आपको इसके अंदर कंफर्मेशंस लेने और यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। एक प्रॉपर वे में अपना एक बेस फाइंड कर लेना है, ऐसा नहीं है कि कहीं से भी स्टॉक मिल गया आपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। अभी दूसरा स्टॉक देखते हैं, दूसरा स्टॉक कौन सा है मेरा, bank of India. So copy, यहाँ पर आकर के उसको पेस्ट करते हैं। बैंक ऑफ इंडिया देखिए, बैंक ऑफ इंडिया में क्या हुआ है, 920 पर ये स्टॉक आया, देखिए पूरे दिन इसका मोमेंटम आपको अपसाइड की तरफ दिखेगा पूरे दिन।
चार परसेंट ये स्टॉक चला है, three point seven eight percent. जो भी स्टॉक्स आपके निकल करके आ रहे हैं, सबसे पहले तो वॉल्यूम के थ्रू जिस भी स्टॉक के अंदर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आई है उसको फिल्टर करिए। थर्ड स्टॉक कौन सा है? स्पाइस। इसको उठाइए, कॉपी करिए, यहाँ पर पेस्ट। यहाँ पर हमें देखना है कि मोमेंटम्स किस तरह के। पूरे दिन देखिए प्राइस हमारा एक सपोर्ट से अप साइड के ऊपर ही रहा है। यहाँ देख पा रहे हैं आप, ये एक एरिया हमारा सपोर्ट का एरिया बना, ये एरिया। अब यहाँ से देखिए, है ना, और पूरे दिन में हमने आपसे क्या बताया कि वन से लेकर के वन परसेंट मोमेंटम आपको आराम से ये Scanner दे देगा। एक सही लेवल बस आप आइडेंटिफाई कर लो और उस लेवल से ही ट्रेड एग्जीक्यूट करो। काफ़ी अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूशन इस Scanner के थ्रू और इस Stock Selection मेथड के थ्रू मिलेगा। एक तरह से ये मेथड है कि आपका रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट पर कोई भी स्टॉक होगा, रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट पर कोई भी स्टॉक है, वॉल्यूम के साथ, वॉल्यूम के साथ जैसे उस लेवल का ब्रेकआउट होगा आपको मोमेंटम इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। एक स्टॉक और देख लेते हैं, जैसे नेक्स्ट स्टॉक है हमारा ब्लू, ब्लू स्टार। अब ब्लू स्टार को paste, copy paste, okay, blue star. अब ब्लू स्टार में देखिए यहाँ पर ब्लू स्टार के अंदर एक रेजिस्टेंस लेवल आपको देखने को मिलेगा, जहाँ से प्राइस के अंदर के मोमेंटम्स होते हैं। जैसे ये लाइन हमारी ड्रॉ, इसको सबसे अच्छा समझना है तो डे टाइम फ्रेम पर चलते हैं। डे टाइम फ्रेम पर देखिए एक रेजिस्टेंस लेवल। अभी हमने कहा ना कि स्टॉक को कहीं से भी ट्रेड नहीं कर देना है, आपके पास एक लेवल होना चाहिए। यहाँ से देखिए प्राइस में क्या हुआ है, एक ये वाला पॉइंट हमारा, इसके बाद में एक ये वाला एरिया। तो कुल मिलाकर के जैसे आज के दिन में ट्रेड करना होता तो हम देखते हैं ना कि इसका एक रेजिस्टेंस लेवल है कहाँ से। यहाँ पर हमें मिल रहा है कि 1057, ये इसका एक सपोर्ट एरिया है। अब प्राइस को अगर हमें ट्रेड करना है तो इस लेवल से ही हम ट्रेड करेंगे, क्योंकि स्टॉप लॉस का, स्टॉप लॉस को भी जो फाइंड करना होगा इस लेवल से हमको सही स्टॉप लॉस देखने को मिलेगा। तो इस रेजिस्टेंस पर जैसे ही प्राइस आया है इसके अंदर के मोमेंटम्स देख लीजिए। हमने आपसे कहा था ना कि वन परसेंट से लेकर के टू परसेंट तक का Move आपको ये स्टॉक दे देंगे। तो इस तरह से आपको इस Scanner का यूज़ करना है, बेसिकली बहुत ये हेल्प कर देगा आपको। एक रेंज की जब ब्रेकआउट होते हैं मॉर्निंग में, लाइक नाइन ट्वेंटी या नाइन ट्वेंटी फाइव तक किसी भी लेवल के ब्रेकआउट हो गए। अब एक लेवल का जैसे ब्रेकआउट हो गया है तो उस लेवल पर जैसे ये एक आपका रेजिस्टेंस पॉइंट है, अब इस वाले पॉइंट का ब्रेकआउट हो गया अप साइड की तरफ और यहाँ पर वॉल्यूम भी आ गई। अब फटाक से ये Scanner क्या करेगा ना कि आपको वो स्टॉक ला करके दे देगा। इसके बाद में करना क्या, आपको अपने एक लेवल का, अपने पॉइंट का करना है वेट कि प्राइस आपका आपके लेवल तक आए, लेवल तक आएगा। अब आपको ट्रेड यहाँ पर एग्जीक्यूट कर देना। तो डे टाइम फ्रेम की रीडिंग थोड़ा सा प्रैक्टिस करिए कि डे टाइम फ्रेम की रीडिंग आपके पास हो, लोअर टाइम फ्रेम के कन्फर्मेशंस आपके पास हो, काफ़ी अच्छा पैसा आप इससे बना ले जाओगे, काफ़ी अच्छा पैसा। Okay, thanks and I hope कि काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। जो भी ट्रेड्स वगैरह आज हमने आपसे डिस्कस किया और ये जो Scanner और Stock Selection का जो मेथड दिया है ये भी कहीं ना कहीं आपकी हेल्प करने वाला है। थैंक यू एंड अब हम लोग मिलते हैं कल के अपने ट्रेडिंग सेशन में। तब तक के लिए good bye and we will meet again.